दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी चीज़ आपसे बताना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा चल रही है और आगे भी चलने वाली है। तो अभी तक रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा में जितने भी प्रश्न सामान्य ज्ञान से पूछे गए हैं या फिर जो भी इंपॉर्टेंट है, वो सारे के सारे मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिए हैं। आप एक एक करके उनको ज़रूर देख लें। ये सारे प्रश्न आपको 15 लेक्चर में मिल जाएंगे, जिनमें से वो सभी प्रश्न होंगे जो अभी तक परीक्षा में पूछे गए हैं और जो भी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा में आ सकते हैं आने वाली परीक्षा में। तो आप लोग ये 15 लेक्चर जरूर देख लें, क्योंकि प्रश्न लगातार रिपीट हो रहे हैं सारे के सारे शिफ्ट में। इनको अगर आप देखते हैं तो आपकी अगर आगामी परीक्षा है तो आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा। आपको ये सारे के सारे प्रश्न फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाएंगे। आप एक एक करके सभी को जरूर देख लें।
दोस्तों, अगर आपको चाहिए railway, police, UP triple S C, SSC, bank या फिर किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल, तो आप एक काम तुरंत कर लीजिए। आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Unacademy का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। आपको जिस प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल चाहिए आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको railway, UP triple S C, SSC की लाइव क्लास भी प्रोवाइड कराई जाएंगी।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का रेलवे भर्ती 2018। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस बार रेलवे ने एक नई शुरुआत की है और इस बार वेटिंग लिस्ट के तहत बच्चों को फ़ायदा मिलने वाला है, यानी कि 50% बच्चों की वेटिंग लिस्ट बनाई जाएगी, जिनको बाद में उन बच्चों के स्थान पर भरा जाएगा जो अगर अपना पद छोड़ देते हैं उनके स्थान पर। तो जान लेते हैं वेटिंग लिस्ट होती क्या है और इसका फ़ायदा आपको कैसे मिल सकता है, पूरी जानकारी लेंगे। लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए पूरी खबर पढ़ते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि रेलवे ने इस बार वेटिंग लिस्ट जारी किया है। दोस्तों, जितने लोग पास होंगे उनको जॉब के लिए ले लिया जाएगा और बाकी लोगों को वेटिंग लिस्ट में जोड़ लिया जाएगा। और वेटिंग लिस्ट में रहने का एक फ़ायदा यहाँ पर यह है, आप देख सकते हैं दोस्तों, जब कोई आदमी जॉब लेने से इनकार करता है या जॉब पर नहीं जाना चाहता है तो उसमें से वेटिंग लिस्ट वाले को ले लिया जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि रेलवे ग्रुप डी की वेटिंग लिस्ट की वैधता एक साल की होगी। मतलब ये है कि एक साल में किसी भी वक्त आपको बुलाया जा सकता है। एक साल के अंतर्गत आपको कभी बुलाया जाएगा नौकरी के लिए अगर आपका नाम वेटिंग लिस्ट में शामिल है। आइए देख लेते हैं। और दोस्तों, आप कैसे जानेंगे कि आपका नाम वेटिंग लिस्ट में है या नहीं है, तो इसकी सूचना आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या फिर मेल आईडी पर भेज दी जाएगी, जिसके द्वारा आप इस बात की पुष्टि कर सकते हैं, इस बात की जानकारी ले सकते हैं कि आपका नाम वेटिंग लिस्ट में है या नहीं। तो ऐसे बच्चे जो अगर वेटिंग लिस्ट में शामिल होते हैं तो एक साल के अंदर नौकरी मिलने की संभावना उनकी बढ़ जाती है, क्योंकि जो भी बच्चा अगर अपनी नौकरी छोड़ेगा तो आपको उसके स्थान पर ले लिया जाएगा। तो ये होता है वेटिंग लिस्ट और इस प्रकार से आपको मिल सकती है नौकरी। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।